जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो चलिए हम आज बात करेंगे एक नए पेंटिंग के बारे में जो आप देख रहे हैं। इस पेंटिंग का कंसेप्ट क्या है, इस पेंटिंग का नाम क्या है, संग्रह क्या है, इसकी तकनीकी क्या है, इसकी खास विशेषता क्या रही है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। इस पेंटिंग का जो नाम है वह है आपके HAZRat NIZAMUDDIN AULIYA एवं AMIR KHUSRO, जो आपके तेरहवीं शताब्दी के पूर्ववर्ती जो थे HAZRat NIZAMUDDIN AULIYA जो थे, उनके बारे में खास करके बताया गया है। यहाँ पे देखेंगे सूफी जो संत है हजरत, और इनके जो, जो है शिष्य जो कवि और विद्वान थे, जो आप देख रहे हैं यहाँ पे वाद्ययंत्र लिए हुए हैं, इनके बारे में पढ़ना है खास करके। ये जो चित्र है आपका ये हैदराबाद का है, आप इसको पॉइंट कर लीजिए। ये जो है आपका हैदराबाद का चित्र है। समय देखेंगे इसका तो समय आपका रहा है 1750 से लेकर 70 के बीच में, यानी कि समय काल 17 से 50 से लेके 70 के बीच में। माध्यम लिख लेंगे इसका, माध्यम आपका है कागज पर जल रंग। इसकी जो तकनीकी रही है, तकनीकी देखेंगे तो आपकी टेम्परा तकनीकी है। संग्रह आपका जो है वो आपका है राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में ये चित्र जो है संग्रह किया गया है। अब चित्र को देखेंगे ध्यान से, क्या है चित्र में, तो देखिए बीच में यहाँ पे देखिए आपको कौन है, तो ये हजरत निजामुद्दीन है, जिनको हरा रंग के ड्रेस को पहनाया गया है। पगड़ी इनकी हरी है, इनका ड्रेस जो है पूरा पूरा जो है हरा दिखाया गया है, यानी कि कह सकते हैं पोशाक जो है आपका हरा है। इनके पीछे देखिए आपका आभा मंडल दिखाया गया है। निजामुद्दीन को बुजुर्ग दिखाने के लिए आपका दाढ़ी का जो है दाढ़ी दिखाया गया है। ये देखिए AMIR KHUSRO है यहाँ पे, जो एक कवि भी हैं, विद्वान भी हैं। इनके हाथ में एक वाद्य यंत्र भी बनाया गया है, जो जिनको सुन रहे हैं हजरत जी सुन रहे हैं। इनका जो ड्रेस है वो आपका लाल रंग से बनाया गया है, बीच में कमरबंद भी बनाया गया है।
इसको युवा दिखाने के लिए, AMIR KHUSRO को युवा दिखाने के लिए दाढ़ी बनाया गया है, ब्लैक कलर की जो है ब्लैक से दाढ़ी बनाया गया है। देखिए पीछे आपके कुछ फुलझड़ियाँ बनाई गई हैं, कुछ फूल भी बनाए गए हैं रास्ते के पीछे। यहाँ पे एक बड़ा विशाल पेड़ भी बनाया गया है चित्र के जो इनके पीछे, जो आपके लाल और पीले रंग के फूल बनाए गए हैं। आगे देखिए यहाँ पे अग्रभाग में जो है त्रियामी जैसा जो है आपके सीढ़ियाँ बनाई गई हैं। तो ये रहा, अ, HAZRAT NIZAMUDDIN AULIYA एवं AMIR KHUSRO के चित्र के बारे में। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.